आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, एक गुड न्यूज है आप सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, आप इंतजार कर रहे थे अपने महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी की, तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि आज बुधवार है और आज केंद्रीय कैबिनेट की बैठक नई दिल्ली में हुई है और उस बैठक में आपके डीए की बढ़ोतरी पर निर्णय ले लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, अंततः तीन प्रतिशत के डीए की बढ़ोतरी का निर्णय लिया गया है। वर्तमान में आपके वेतन के साथ पचास फीसदी महंगाई भत्ता दिया जाता है और इस तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के बाद अब आपका महंगाई भत्ता तिरपन प्रतिशत हो जाने वाला है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम आपको बता दें कि सबसे पहले केंद्रीय कर्मचारियों के लिए घोषणा हुई है और राज्य सरकारें भी इसी बात का इंतजार कर रही थी कि कब केंद्र सरकार इसकी घोषणा करती है, फिर राज्य सरकार भी अपने कर्मचारियों के लिए ये घोषणा कर सके। और दोस्तों, आप जानते हैं कि दीपावली का पावन पर्व आने वाला है और इसके पहले राज्य सरकारें भी बोनस और इसके साथ ही डीए की घोषणा शीघ्र ही करेंगी, जो आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में हम ये देखते हैं कि इस बढ़े हुए डीए का आपके वेतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आपका वेतन कितना बढ़ जाएगा और आपको एरियर के रूप में कितनी धनराशि मिलेगी। एक सहज कैलकुलेशन से आसानी से एक उदाहरण से देखेंगे, जिससे आप भी अपने वेतन को अच्छे तरीके से जान पाएंगे कि इस बढ़ोतरी का आपके वेतन पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहां आप स्क्रीन पे देख सकते हैं केंद्रीय कैबिनेट की बैठक के बाद ये लेटर रिलीज किया गया है। सोलह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस का डेट है, तीन बजकर बीस मिनट पर ये लेटर रिलीज किया गया है और यहां इस लेटर में स्पष्ट तौर पर लिखा गया है कि तीन प्रतिशत के महंगाई भत्ते में वृद्धि कर दी गई है और यहां पर कुल मिलाकर उनचास दशमलव एक आठ लाख केंद्रीय कर्मचारियों के साथ साथ चौसठ दशमलव आठ नौ लाख पेंशनर्स को भी इस बढ़े हुए तीन प्रतिशत महंगाई भत्ते का फायदा मिलेगा और इसके बाद ही अब राज्य सरकार भी इसकी घोषणाएं शीघ्र ही कर देंगी। तो आइए दोस्तों, हम गणना करके देखते हैं कि आपके वेतन में इस तीन प्रतिशत के बढ़े हुए महंगाई भत्ते का क्या प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, इस कैलकुलेशन को करने के लिए सबसे पहले आपको अपना मूल वेतन अर्थात बेसिक पे जानना होगा। यदि आप जानते हैं तो ठीक, अगर नहीं जानते हैं तो मानव संपदा पोर्टल पर लॉगिन कीजिए, वहां पेरोल वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद अपने सैलरी स्लिप को डाउनलोड कर लीजिए। सैलरी स्लिप में स्पष्ट तौर पे आपका बेसिक पे अर्थात मूल वेतन लिखा होगा, उसे आप देख लें। अब यहाँ मूल वेतन अर्थात बेसिक पे के लिए एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आपका मूल वेतन पचास हजार रुपए है और इस तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, तो आप पचास हजार में तीन का गुणा करके सौ का भाग लगा दें। ये सारी प्रक्रिया आप अपने मोबाइल के कैलकुलेटर में कर सकते हैं। तो आप कैलकुलेटर में ये प्रक्रिया कर लें तो आपको प्राप्त होगा पंद्रह सौ रुपए। और ऐसे में यदि आपका एनपीएस कटता है तो दस प्रतिशत की कटौती एनपीएस के तहत होती है, तो जो पंद्रह सौ रुपए आपका आता है बढ़ोतरी में, उसमें दस का गुणा कर दीजिए और सौ का भाग लगा दीजिए तो आता है एक सौ पचास रुपए। अर्थात एक सौ पचास रुपए कट के आपका टोटल बचेगा तेरह सौ पचास रुपए। तो इस तरह से यदि आपका मूल वेतन पचास हजार रुपए है तो आपके वेतन में तेरह सौ पचास रुपए की बढ़ोतरी हो जाएगी। ठीक इसी प्रकार से आप अपना मूल वेतन यहाँ सेट करके और उसमें तीन का गुणा कर लें अपने मूल वेतन में और सौ का भाग लगा दे तो आपको अपनी बढ़ोतरी पता चल जाएगी और जिससे आप सहज कैलकुलेशन कर पाएंगे कि आपके वेतन में कितने रुपए की बढ़ोतरी होने वाली है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।